बच्चों चलते हैं सपोर्ट मटेरियल मैथमेटिक्स के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मैं हूं Hari sir और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल chalo kadam badhaye। तो बच्चों यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, वो ये है कि मैंने अभी एक हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए चैनल शुरू किया है जिसका नाम है mathswithharisir। क्या नाम है? mathwithharisir। यदि आपके आस पड़ोस में कोई भी हिंदी मीडियम से बच्चा पढ़ता है हिंदी मीडियम में, या आपको भी जरूरत है या कोई भी है आपका जानकार, तो प्लीज़ आप उसको शेयर कर सकते हैं कि यूट्यूब पर mathwithharisir के नाम से एक चैनल है, आप उसको देखिए, सब्सक्राइब कीजिए और उसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए। ठीक है बच्चों, तो चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 23 पर। ये पर, यहाँ पर आप एक फिगर देख पा रहे हैं, लिखा है if A D 4 centimetre, B D 3 centimetre, C B 12 centimetre, then cot A, cot A की, को, सॉरी, कोट थीटा की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, ये थीटा दिया। ठीक है, आइए मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर ये मैंने पहले से लिख के रखा हुआ है, ठीक है, इस, इस तरीके से देखो। यहाँ पर, यहाँ पर बच्चों ए डी है 4 सेंटीमीटर, ये ए डी है और ये बी डी है जो 3 सेंटीमीटर है, तो और साथ में सी बी दिया हुआ है, और यहाँ पर है थीटा, थीटा कोट थीटा की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। तो सबसे पहले हम ए बी की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, तो इन ट्रायंगल ए डी बी, तो ए डी बी में पाइथागोरस थ्योरम का यूज करना, 90 के डिग्री है, 90 डिग्री अपोजिट जो साइड होती है उसे एच बोलते हैं, हाइपोटेन्यूज बोलते हैं। तो यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम का यूज करते हुए तो हम इसकी ए बी की लेंथ फाइंड आउट कर लेंगे। तो ए बी स्क्वायर इक्वल होता है A D square plus B D square. ठीक है, इस तरीके से। तो ए बी तो हमें फाइंड आउट करना है, इसे यूं का यूं लिखेंगे, और ए डी है बच्चों 4, 4 square plus B D, B D है 3 स्क्वायर। ठीक है, इस तरीके से। और यहाँ पर मैं इसको आगे कर लेता हूँ, तो 4 का स्क्वायर होता है 16, 3 का होता है 9, दोनों का किया प्लस तो हो गया 25। तो ए बी की वैल्यू आ गई बच्चों यहाँ पर 25 है, इधर ये स्क्वायर है तो इधर आकर ये स्क्वायर रूट में चेंज कर देते हैं इसको, तो 25 का स्क्वायर रूट होता है 5, तो बच्चों ये आ गया 5 सेंटीमीटर। ठीक है, समझ में आ गया। अब इसको मैं लिख देता हूँ, ए बी आ गई 5 सेंटीमीटर। अब हमें ट्रायंगल लेनी है A B C. Now in triangle A B C, ठीक है, ए बी सी में। अब ए बी सी में हमें ए सी की लेंथ फाइंड आउट करनी है, ठीक है, ए सी की करनी है। अब पहले चलो देख लेते हैं कोट थीटा इसमें फाइंड आउट किया करना है, तो कोट होता क्या है, cot theta in triangle A B C, ठीक है, ए बी सी में तो क्या होता है कोट थीटा, टेन क्या होता है पी बाई बी, ठीक है, लेकिन कोट क्या होता है टेन का उल्टा होता है, रेसिप्रोकल होता है, तो क्या आएगा यहाँ पर बी बाई पी। तो आपको ए सी निकालने की जरूरत नहीं है बच्चों, इसी से हो जाएगा। ठीक है, तो इन ट्रायंगल ए बी सी, तो कोट थीटा, यहाँ पर कोट थीटा आता है बच्चों बी बाई पी, तो बी बाई पी होता है, ठीक है। यहाँ पर तो बी क्या है आपका ट्वेल्व और पी क्या है ए बी, यानी कि यहाँ पर आ गया फाइव इस तरीके से। तो कोट थीटा की वैल्यू आ गई ट्वेल्व बाई फाइव। तो अब हम इसको देख लेते हैं कि क्या ये वैल्यू मैच करती है या नहीं, ठीक है। आइए यहाँ पर ये इसके अंदर मैं देख लेता हूँ बच्चों, ये आ गया क्वेश्चन। तो हमारा जो आंसर आया वो आया ट्वेल्व बाई फाइव, जी हाँ ये वाला ए, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट है, ठीक है। तो समझ में आ गया, तो ये क्वेश्चन सोल्व हो गया है। आपको कैसा लगा मुझे जरूर बताएं और इसमें से सीखकर आप दूसरे बच्चों को जरूर सिखाएं। मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद।